Hey guys, MSB facts ये एक और नई वीडियो में आप सबका स्वागत है और आज मेरे पास आपके लिए बहुत सारी मजेदार खबरें हैं। तो सबसे पहली खबर आ रही है hardik pandya और Natasha की। मैंने आपको कल की वीडियो में बताया था कि hardik pandya और Natasha के Divorce का रीजन पब्लिकली आ गया है, जो कि Natasha ने बताया था कि hardik pandya से उन्होंने Divorce इसलिए लिया क्योंकि उनकी पर्सनैलिटी को हैंडल करना बहुत ज्यादा मुश्किल हो रहा था। और आज Natasha ने hardik pandya के लिए अपने इंस्टाग्राम पे एक स्टोरी डाली है जिसमें उन्होंने लिखा है, love is patient, love is kind, it does not envy, it does not boast, it is not proud, it does not dishonour other, it is not self-seeking, it is not eagerly angered, it keeps no records of wrongs, love does not delight in evil but rejoice with the truth, it always protects, always trusts, always hope, always preserves, love never fails. और ये जो बात है ये बाइबल का एक वर्स है और ये पढ़ के मुझे समझ आ रहा है कि Natasha बताना चाह रही है कि hardik pandya अपने से बहुत ज्यादा सेल्फ सेंटर्ड थे। मतलब आपको नहीं पता तो वो कह रही है कि hardik pandya बहुत ज्यादा नार्सिसिस्ट थे, वो सिर्फ अपने बारे में ही सोचते थे। आपका इस बारे में क्या कहना है मुझे comment में जरूर बताना। अगली खबर आ रही है केएल राहुल से। केएल राहुल के लिए बहुत ही बड़ी खबर है। केएल राहुल ने अपना परफ्यूम ब्रांड लॉन्च कर दिया है जिसका नाम है मेटामैन और उसके साथ उन्होंने अपने इंस्टाग्राम पे ये फोटो शेयर करी। हमारे फेवरेट rinku singh मिले सीएम योगी आदित्यनाथ से और उन्होंने अपने बैट पे ऑटोग्राफ भी लिया था। अगली खबर आ रही है जय शाह की तरफ से। जय शाह जो कि बीसीसीआई के सेक्रेटरी थे वो अब बन गए हैं आईसीसी के चेयरमैन और ऐसा बताया जा रहा है आईसीसी को अपने चेयरमैन के लिए कोई अच्छा खासा जॉब प्रोफाइल वाला व्यक्ति चाहिए था तो उसके लिए जय शाह एकदम परफेक्ट सूट करे, जिस वजह से विराट कोहली और hardik pandya ने जय शाह को कॉन्ग्रेचुलेट करा। शाहिद अफरीदी नाना बन चुके हैं। जी हाँ दोस्तों, शाहिद अफरीदी की बेटी की शादी शाहीन अफरीदी से हुई थी जो कि एक पाकिस्तानी क्रिकेटर हैं। अब इनकी तरफ से एक बहुत ही अच्छी खबर आई है कि शाहीन अफरीदी का एक बेटा हुआ है और ये खुशखबरी शाहिद अफरीदी ने अपने ट्विटर पे शेयर करी थी। विराट कोहली लंदन शिफ्ट हो गए हैं और ये फोटोज और वीडियोज उनकी बहुत ज्यादा वायरल हो रही हैं जिसमें वो लंदन की सड़कों पे अनुष्का शर्मा और अपने बच्चों के साथ घूमते हुए नजर आ रहे हैं। केएल राहुल फिर से बनने वाले हैं एलएसजी के कैप्टन। दोस्तों अगर आपको याद हो एलएसजी के ओनर संजीव गोयनका की ये वीडियो बहुत ज्यादा वायरल हुई थी जिसमें एलएसजी के हारने पर वो केएल राहुल पे बहुत ज्यादा चिल्ला रहे थे और ऐसा माना जा रहा था कि वो केएल राहुल की परफॉर्मेंस से खुश नहीं है, जिस वजह से वो केएल राहुल को रिटेन नहीं करेंगे। लेकिन कल संजीव गोयनका की मीटिंग केएल राहुल से कोलकाता में हुई थी और उन्होंने उस मीटिंग में उन्हें बोला है कि वो चाहते हैं कि एलएसजी के कैप्टन केएल राहुल ही बने। रोनाल्डो ने रिसेंटली स्टेटमेंट दिया है जिसमें उन्होंने कहा है कि वो कुछ सालों के अंदर रिटायर होने वाले हैं और उन्होंने कहा है उन्हें नहीं पता वो कितने साल और फुटबॉल खेलेंगे, उन्हें लगता है कि वो दो तीन साल में रिटायर हो जाएंगे। बट उसके अलावा उन्होंने बोला कि वो अल नसार जो कि सऊदी की टीम से वो खेल रहे हैं उससे वो जल्द ही रिटायरमेंट लेने का सोच रहे हैं, क्योंकि वो कहते हैं I see my future doing things out of football, मतलब वो फुटबॉल के अलावा भी और चीजें ट्राई करना चाहते हैं। तो अगर आप रोनाल्डो के फैन हैं तो आपको ये खबर सुन के कैसा लग रहा है मुझे comment में जरूर बताना। सुनील कुमार जिन्होंने स्त्री मूवी में सरकटा का कैरेक्टर का रोल करा है उन्हें बिग बॉस ने अप्रोच करा है अगले सीजन में आने के लिए। अब क्या वो आते हैं या फिर नहीं ये तो उनके ऊपर है। सलमान खान बना रहे हैं शोले का रीमेक और इसके रीमेक के लिए उन्होंने बोला है कि वो जय और वीरू दोनों का रोल निभा सकते हैं। शाहरुख खान का एक घर कैलिफोर्निया बेवर्ली हिल्स में भी है जो कि तीन Bedroom और छह बाथरूम वाला घर है और इस घर का एक रात का रेंट है दो लाख रुपए।
Bedroom, six bathroom. Yeah. Rich people.
Need more bathrooms isn't better than us.
अगली खबर आ रही है कंगना रनौत की तरफ से। कंगना रनौत ने एक और फिर से बड़ी स्टेटमेंट दिया है, जिसमें उन्होंने बताया है कि सलमान खान अपनी मूवी सुल्तान और बजरंगी भाईजान के लिए कंगना रनौत के पास गए थे और उन्होंने दोनों मूवी के ऑफर रिजेक्ट कर दिए थे। उन्होंने बोला है कि वो सलमान खान के साथ काम नहीं करना चाहती थी। इस बात में कितनी सच्चाई है और कितनी नहीं, आपको क्या लगता है मुझे comment में जरूर बताना। करिश्मा कपूर ने अपने पुराने टाइम की बातें शेयर करी हैं, जिसमें उन्होंने बताया है जब पुराने टाइम में मूवीज बनाई जाती थी तो मूवीज का इतना ज्यादा बजट नहीं होता था, जिस वजह से उनके पास वैनिटी वैन्स नहीं हुआ करती थी और जब भी उन्हें कपड़े बदलने होते थे तो एक्टर और एक्ट्रेस को पेड़ के पीछे जाके कपड़े बदलने पड़ते थे। और वो कहती हैं कि कुछ सालों के अंदर बॉलीवुड ने बहुत ज्यादा तरक्की कर ली है। एप्पल ने अपने आईफोन 16 की अनाउंसमेंट कर दी है, जो कि लॉन्च हो रहा है 9 सितंबर को। तो क्या आप आईफोन 16 लेने वाले हैं? मुझे comment में जरूर बताना। राजकुमार राव ने स्त्री मूवीज से अपनी कुछ एक्सक्लूसिव फोटो शेयर करी है, जो कि है राजकुमारी की। आप खुद ही देखिए वो कितने प्यारे लग रहे हैं इस पोज में। अगर आप एक कार लवर हैं तो ये खबर आपको बहुत ज्यादा बुरी लग सकती है, जिसमें दो मर्सिडीज बेंज AMG जिनकी कीमत 6 करोड़ होती है, वो दोनों टेस्ट ड्राइव के दौरान एक दूसरे में ठुक जाती है और दोनों गाड़ी की हालत बहुत ही ज्यादा बुरी हो जाती है। लोगन पॉल को ये करने की वजह से अपने फैन से बहुत ज्यादा हेट मिल रहा है, जिसमें वो अपने पॉडकास्ट के दौरान प्राइम को पीते हुए नजर आते हैं, लेकिन उस बॉटल में प्राइम होती ही नहीं है, वो एकदम खाली बॉटल होती है और बस वो पीने की एक्टिंग कर रहे होते हैं, जिस वजह से ट्विटर पे लोगन पॉल के फैंस उन्हें ट्रोल करने लग जाते हैं। वो बोलते हैं कि प्राइम का टेस्ट इतना बकवास है कि लोगन पॉल को खुद भी नहीं पसंद, और कुछ फैंस बोलते हैं कि एयर का स्वाद भी प्राइम से ज्यादा अच्छा है। तो गाइस मैंने तो प्राइम ट्राई नहीं करी, अगर आपने करी है तो उसका टेस्ट कैसा है मुझे comment में जरूर बताना। 102 साल की बूढ़ी लेडी ने अपने बर्थडे को मनाने का एक नया तरीका सोचा, जिसमें क्योंकि उनका बर्थडे था तो वो डिसाइड करती हैं कि वो 7000 फीट से स्काई डाइविंग करेंगी और वो ऐसा कर भी लेती है। आप खुद ही देखिए। तो गाइस बस अगर आप क्रिकेट पे ऐसी और मजेदार वीडियो देखना चाहते हैं तो यहाँ जरूर क्लिक करें, और अगर आप बॉलीवुड पे देखना चाहते हैं तो यहाँ जरूर क्लिक करें।